Hello everyone, welcome back to Kiran kaur's kitchen. तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ केसरी Mango Sooji Sheera. तो बहुत ही टेस्टी सी डिज़र्ट रेसिपी है। तो हमेशा की तरह वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए बना लेते हैं बहुत टेस्टी सा इंस्टेंट mango dessert. तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर हम इंग्रेडिएंट्स देख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है तीन चौथाई कप सूजी, उतनी ही मैंने चीनी ली है और उतना ही मैंने देसी घी लिया है। साथ ही में मैंगो पल्प, ड्राई फ्रूट, केसर और इलायची पाउडर ले लिया है। तो चलिए सबसे पहले हम कढ़ाई चढ़ा लेंगे गैस पर, इसमें हम एक चम्मच देसी घी ऐड करेंगे और जो हमने ड्राई फ्रूट्स लिए हैं कटे हुए वो इसमें ऐड कर लेंगे। तो इससे ना हमने थोड़ा सा रोस्ट कर लेना है। इस तरह से ना ड्राई फ्रूट्स खाने में बहुत ही अच्छे और क्रंची लगते हैं। तो तकरीबन दो मिनट के लिए हम इसे रोस्ट कर लेंगे हल्का हल्का मीडियम फ्लेम पर। तो देखिए इसका कलर जो है हल्का हल्का चेंज हो चुका है। तो बस इसे हम निकाल लेंगे कढ़ाई से बाहर। अब उसी कढ़ाई में हम फिर से देसी घी ऐड करेंगे। तो यहाँ पर घी तकरीबन मैं तीन बड़े चम्मच ऐड करूँगी और बाकी का जो घी है मैंने बचा लिया, अगर हमें उसकी नीड होगी तो हम ऐड करेंगे। तो अब घी में हम ऐड कर लेंगे सूजी। तो सूजी को ना हमें बिल्कुल स्लो फ्लेम पर तीन से चार मिनट लगाकर अच्छे से भुनना है। तो हमें सूजी का कलर नहीं चेंज करना, बस इसे अच्छे से रोस्ट करना है ताकि ये इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए और अच्छे से फूल जाए। तो देखिए घी के साथ सूजी को हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब हम इसे इस तरह से चलाते हुए ना भुनते रहेंगे बिल्कुल स्लो फ्लेम पर। तो आप टेक्सचर देख सकते हैं सूजी का। तो जब सूजी फूलने लगे ना इस तरह से, मतलब सूजी जो है हमारी परफेक्टली पक चुकी है। अब इसमें हम मैंगो पल्प जो हमने बना लिया था वो ऐड कर लेंगे और अच्छे से ना मिक्स कर लेंगे सूजी के साथ मैंगो पल्प को। तो इस स्टेज पर ना गैस का फ्लेम जो है हमें स्लो टू मीडियम ही रखना है, नहीं तो ये तले पर लग जाएगा। तो अच्छे से इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है मैंगो प्यूरी को सूजी के साथ में। तो यहाँ पर अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब साथ ही में इसमें हम चीनी भी ऐड कर लेंगे। तो चीनी की क्वांटिटी उतनी ही है जितनी सूजी हो। तो सूजी हमने वन थर्ड कप लिया था, तो उस हिसाब से चीनी भी हम उतनी ही लेंगे। तो चीनी भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर मैंगो पल्प, सूजी और चीनी अच्छे से मिक्स हो चुके हैं। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी। तो पानी हमें सूजी का दुगना लेना है। यहाँ पर मैंने वन थर्ड कप सूजी लिया था, उस हिसाब से यहाँ पर दो कप इसमें मैंने पानी ऐड कर लिया है। अब स्टेज पर हम गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और लगातार चलाते रहेंगे ताकि इसमें लम्स ना पड़े, कोई गुठली ना पड़े। तो देखिए इस तरह से सूजी अच्छे से मिक्स हो चुकी है। बस गैस का फ्लेम हम मीडियम करके इसे पकाएँगे। साथ ही में इसमें हम इलायची पाउडर ऐड कर लेंगे और जो केसर हमने लिए थे वो भी इसमें ऐड कर लेंगे। बस मीडियम फ्लेम पर इसे हमें इस तरह से चलाते हुए पकाना है। इसका सारा जो पानी है हमें अच्छे से सुखा लेना है। तो इसे तब तक पकाएँ जब तक कि इसमें से घी ना अलग होने लगे। तो इस स्टेज पर मैं इसमें एक चम्मच देसी घी और ऐड कर लूँगी। तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे देसी घी को भी। उसके बाद इसमें हम रोस्टेड ड्राई फ्रूट्स भी ऐड कर लेंगे। तो आप भी ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही टेस्टी सा, सॉफ्ट सा, डिलिशियस Mango kesari halwa बनता है। तो बस इसे कढ़ाई को जब ये छोड़ने लगे ना हलवा, उस स्टेज तक पकाना है। तो यहाँ पर जो है हमारा हलवा परफेक्टली बनकर बिल्कुल रेडी है। तो देखिए इसमें एक चम्मच घी हमारा बचा है। तो मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय। Thanks for watching.